ओम शान्ती 18.05.2021 की साकार मुरली मीठे बच्चे कालों का काल बाबा आया है तुम्हें काल पर जीत प्राप्त कराने मन मनाभाव के मंतर से ही तुम काल पर जीत पाएंगे प्राश्न रोहानी बाब तुम रोहानी यात्रियों को कौन सी एक विशेश सिक्षा देते हैं उत्तर हे रोहानी यात्री तुम देह अभिमान छोड देही अभिमानी बनू रावण ने आधा कल्प से तुम्हें देह अभिमानी बनाया अब आत्म अभिमानी बनू यह रोहानी ज्यान सुप्रीम रूह ही तुम्हें देता और कोई दे नहीं सकता गीत ओम नमश्यवाई ओम शांती धारणा के लिए मुख्यसार पहला रोहानी यात्रा करनी और करानी है स्वयम को सतोप्रधान बनाने के लिए एक बाप को याद करना है आत्म अभिमानी बनने का पूरा पूरा पुरुशार्थ करना है दूसरा काल पर विजय पानी के लिए बाप की सिक्षा को ध्यान पर रखना है अपने को रूह समझ रूहों को ग्यान देना है वरदान आवाज से परे की इस्तती में इस्तित हो सर्व गुणों का अनभव करने वाले मास्टर बीज रूप भव जैसे बीज में सारा व्रक्ष समाया हुआ होता है वैसे ही आवाज से परे की इस्तिती में संगम युक्के सर्व विशेश गुण अनुभव में आते हैं मास्टर बीज रूप बनना अर्थात सर्व शान्ती नहीं लेकिन शान्ती के साथ ज्यान अतेंदरिय सोख प्रेम आनंद शक्ती आदी आदी सर्व मुख्य गुणों का अनुभव करना यह अनुभव सिर्फ स्वयम को नहीं होता लेकिन अन्य आत्माई भी उनके चेहरे से सर्व गुणों का अनुभव करती हैं एक गुण में सर्व गुण समाय हुए रहते हैं स्लोगन अच्छाई धारण करो लेकिन अच्छाई में प्रभावित नहीं हो जाओ ओम शान्ती आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा